Good evening everyone welcome to our channel Prachit world.
आज के इस ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है एंड गाइस बहुत सारे लोग वेट कर रहे थे इस ब्लॉग का कि हम लोग कैसे मिले, हमारी शादी Arrange मैरिज है या नहीं। मैंने कुछ टाइम पहले बोला था कि हम क्वेश्चन एंड आंसर सेशन करेंगे, तो बस ये ब्लॉग है कि हम लोग uh, कैसे मिले, हमारी फर्स्ट मीट या जो कुछ भी। तो <laughs> देखते हैं, पहले तो इनकी तरफ का सुनते हैं कि क्या हुआ था जब रिश्ता आया था, क्योंकि थोड़ा मोड़ा पोर्शन ही है इनकी तरफ का। तो तो
गाइस हम लोग का हमारी शादी जो हुई थी टिपिकल Arrange मैरिज है जो कि पापा लोग के ज़माने में होती थी दादा लोग के ज़माने में वैसी हमारी शादी हुई है। हम दोनों एक दूसरे को देखे भी नहीं थे। हम लोग पहली बार मिले थे इंगेजमेंट के दिन।
बस आपको कैसे पता चला कि आपके घर वाले लड़की देख रहे हैं?
क्या?
आपको कैसे पता चला कि लड़की देख रहे हैं?
एक्चुअली मुझे मालूम नहीं चला घर वाले लड़की देख रहे हैं। इनके मतलब पापा जी इनके पापा पापा जी घर पे गए थे तो घर से मुझे फ़ोन आया कि रिश्ता है।
नर्वस हो रहे हो क्या आप?
नहीं घर से फ़ोन आया था कि ऐस रिश्ता आया हुआ है। हम बोले कि यार अभी ज़रूरी क्या है? अभी तो जॉब अभी स्टार्ट ही हुई है। तो मैंने भी मना कर दिया था उनको पापा को अपने कि अभी नहीं करनी है बाद में करनी है। बट वो लोग वो लोग तो मतलब कि कहाँ मानने वाले हैं पापा भैया दोनों आदमी। अब रिश्ता आ रहा है तो वो लोग भी देख रहे हैं।
इन्हें नहीं करनी थी शादी। सो गाइज मेरे घर में कैसे बात हुई थी, मेरे घर में कुछ पिक्चर्स वगैरह दिखा रहे थे, तो मेरे भाई और सभी बैठ के देख रहे थे कि हाँ पिक्चर्स देख रहे, तो रिश्ता आया हुआ था एंड फिर बात चल रही थी कि लड़की को देखने आने वाले हैं और मैं लकीली तब घर पे गई हुई थी अपने, हाँ दिवाली छठ के टाइम पे मैं घर गई हुई थी।
दिवाली छठ का टाइम था ना?
एंड जब मैं घर गई तो इन लोगों ने बोला कि देखने आएंगे, शायद अभी कुछ फिक्स नहीं था कि देखने आएंगे या नहीं आएंगे, बट मैं ना दिवाली के दिन हम लोगों ने पिक्चर, एक फैमिली पिक्चर क्लिक की थी, शायद वो पिक्चर होगी मेरे पास तो वो मैं अटैच करूँगी। हम लोगों ने वो पिक क्लिक की थी और फिर मम्मी और मेरे भाई ने सेंड कर दिया था इनके घर। मतलब एक तो जो मीडिएटर हैं वो मेरी मौसी ही हैं, मतलब मेरी आंटी की बहन है, बड़ी बहन, और इनके पापा की फ्रेंड है, मतलब मेरे पापा जी की दोस्त हैं वो, मतलब उनके हस्बैंड डॉक्टर्स हैं वो, वो लोग डॉक्टर साहब बोलते हैं, मैं उन्हें फूफा जी बोलती हूँ, मौसा जी बोलती हूँ।
वो वो डॉक्टर हैं वो। और मम्मी मेरी मम्मी थी उनको बहुत मानती थी।
तो इनकी मम्मी के साथ उनकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी थी जब इनकी मम्मी थे, मतलब हाँ, तो मेरी मदर इन लॉ के साथ उनकी बहुत अटैचमेंट थी।
हमारी फैमिली डॉक्टर है वो।
तो मेरी मौसी को इनकी फैमिली बहुत अच्छी लगती थी एंड फिर उन्होंने मेरे को देखा था, मेरा जो गांव पे का घर है वो घर बोझ हो रहा था, मतलब गृह प्रवेश करते हुए ना, तो वो हो रहा था, तो उन्होंने बोला कि एक लड़का है इंजीनियर, शादी करोगे क्या आप लोग? तो मम्मी बोले कि हाँ अब लड़की बड़ी हो गई है और जॉब भी कर रही है तो हम लोग भी लड़का देख रहे हैं। तो फिर उन्होंने मुझे देखा, फिर उन्होंने बोला कि अच्छा ठीक है, ऐसा ऐसा एक लड़का है ये वो, इनके बारे में बताया। फिर उसके बाद से दिवाली के दिन उनको फ़ोटो भेज दिया गया, मेरे छोटे भाई ने, मेरे बड़े भाई ने पिक्स भेजा। फिर उन ऐसा कुछ प्लान नहीं था कि वो लोग आएंगे देखने के लिए, ये तो आए नहीं थे।
तो इनके घर वालों ने बोला कि अच्छा ठीक है हम लोग आते हैं क्योंकि हमारे वहाँ पे लगन नहीं होता तब तक ये सब शुभ काम नहीं करते। फिर गोवर्धन पूजा के टाइम पे ही ये लोग मतलब मेरे पापा जी मेरी जो जेठानी है भाभी भैया भैया हाँ भैया सारे आए फिर बच्चे भी आए थे और मेरी बड़ी वाली जो ननद है मतलब दीदी है।
और गाइज़ मुझे थोड़ा सा मालूम नहीं था घर वाले लड़की देखने जा रहे हैं। मैं ऑफ़िस में था। ऑफ़िस में स्क्रम मीटिंग होता है तो मीटिंग करके फटाक से घर भाभी का फ़ोन आया मेरे पास। तो मुझे मालूम चला कि भाभी ने बताया कि आए हुए हैं लड़की देख, भाभी नहीं, दीदी का फ़ोन आया हुआ था। दीदी बोली कि आए हुए हैं यहाँ पे लड़की देखने के लिए। उसके बाद भाभी का फ़ोन आया, उसके बाद बस भैया मतलब कि भैया का फ़ोन नहीं आया, पापा का फ़ोन नहीं आया, भाभी का आया और दीदी का आया। बोला कि लड़की घर पे आ गए हम लोग और मैं इतना नर्वस हो गया था, मैं इतना मुझे डर लग रहा था। मैं ऑफ़िस छोड़ के आ गया था बेसमेंट में जहाँ पे कार पार्किंग होती है, वहाँ पे मैं फ़ोन लगा रहा हूँ भैया को, तो भैया उठा नहीं रहे हैं वो। मैं परेशान। वो गए थे, वो एक्चुअली वो सामान लेने गए थे मार्केट में, जैसे हाँ।
तो फिर क्या हुआ कि मुझे आए वो लोग देखने के लिए। सडनली आया, प्लान में चेंज हुआ कि हाँ अभी देखने आएँगे। पहले ऐसा था कि आप लोग लड़का देख लो फिर हम लोग लड़की देखेंगे क्योंकि वो लोग लड़की रिजेक्ट नहीं करते। मतलब जिसे भी मेरे पापा जी वैसे थोड़े भावुक इंसान है तो उन्हें नहीं पसंद कि लड़की देख के छोड़ दो या कुछ भी। तो इन लोगों का प्लान था कि आप लोग पहले लड़के को देख लो, लेकिन फिर मेरे घर वाले थे कि हम लोग बैंगलोर जाए इतने दूर लड़के को देखने से पहले ये तो हो जाए कि लड़की पसंद भी है या नहीं है पसंद। फिर ये लोग आए, ये तो नहीं आए, इनकी पूरी फैमिली आ गई। फिर मुझे बोल दिया लोग कि हाँ भाई आज आ रहे हैं देखने के लिए, देखने के लिए आ रहे हैं। फिर मैंने तो सूट डाला हुआ था क्योंकि जनरली मैं सिवान में सूट डालती हूँ एंड बाहर में जैसे भी कपड़े पहनूँ। एंड उस टाइम पे भी मैंने सूट डाला था नॉर्मल तो फिर मुझे उन लोगों ने सूट पे ही देखा। तब तो मेरा भी ऐसा कुछ इंटरेस्ट नहीं था वेडिंग में ये वो, क्योंकि मुझे भी थोड़ा करियर को लेकर के आगे बढ़ना था एंड इतनी जल्दी ये सब शादी वादी मुझे नहीं करनी थी। फिर मैंने जब फिर मैं आई आई तो मैं जल्दी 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 चल के आ रही थी तो मेरा छोटा वाला भाई बोलता है दीदी आर्मी में जा रही है क्या लड़ने के लिए? धीरे धीरे जा धीरे धीरे। फिर हमारे वो तो हाथ में कुछ ऐसे कलश वगैरह लेकर के जाते हैं जब लड़की को दिखाते हैं तो फिर मैं गई तो मुझे देखा उन लोगों ने फिर वहाँ पे ऐसे हाथ वगैरह चेक करते हैं तो सारा जो भी हमारा होता है मतलब हर फैमिली में होता है मेरी भी फैमिली में हुआ हाथ पैर फिंगर्स वगैरह हैं या नहीं कुछ डिफेक्ट तो नहीं है लड़की में थोड़ा देखते हैं।
डिफेक्ट नहीं, एक्चुअली क्या होता है कि मतलब कि
आना जाना किसी किसी को आप घर में लाते हो तो सारा कुछ देख करके वो करते हैं ना सामान जैसे खरीदते हैं तो सबको देखते हैं तो वैसे इंसान आता है तो वो देखते हैं कैसा किसका पौरा बोलते हैं ना हमारे में।
नहीं नहीं मतलब कि क्या होता वो देखते नहीं एक्चुअली क्या होता है कि बहुत लोगों का ये होता है ना पैर जैसे पैर मतलब कि क्या बोलते हैं उसको एस्ट्रोलॉजी नहीं एस्ट्रोलॉजी में देखते हैं ना कि हाँ कि इनका पैर कैसा है, पैर का शेप कैसा है जो हिंदू रीति रिवाज में होता है वो।
फिजिकली कुछ वो नहीं। हाँ तो वही वही देखते हैं तो थोड़े बहुत हमारे में होता ही है ये वैसे बिहार में जिन लोग जो लड़कियाँ हैं उन्हें उन लोगों ने थोड़ा बहुत तो फेस किया होगा हाथ देखते हैं पैर देखते हैं।
और गाइस मेरे पापा और मेरी फैमिली मतलब कि मेरे घर वाले ऐसे हैं कि एक बार किसी को देख लिए तो वो रिजेक्ट नहीं करते, भले वो लड़की कैसी भी हो।
ऐसा नहीं है एक ही बार देखा था मैं पसंद आ गई इसलिए मेरे को।
नहीं नहीं, एक मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ।
तो और कितनी बार देखा?
मैं भैया की शादी में उनकी मतलब कि भैया के लिए हम लोग देखने गए थे लड़की, तो भैया नहीं थे, मैं गया था, पापा गए थे और मम्मी थी। तो एक बार में ही पापा बोले कि नहीं बेटी तो सबकी बेटी होती है तो एक बार में जो हुआ क्योंकि इज़्ज़त होती है ना तो जैसा भी है सही है अच्छा है वो कभी भी जाते नहीं कभी भी इसलिए पापा को ना बेसिकली मतलब कि अंकल में या इधर उधर पापा को हम लोग मतलब कि सेकंड मतलब कि बाद में लेके जाते हैं। पहली बार तो फ़र्स्ट वीक में लेके जाते नहीं है घर पे।
क्योंकि पापा किसी को भी एक्सेप्ट कर लेंगे, वो थोड़े भावुक इमोशनल टाइप हैं तो
कब हाँ वो तो इसीलिए मतलब कि भाभी में भी पहली बार में ही ये हो गया था और इनमें भी पहली बार में हो गया था।
तो मेरे में क्यों लेके आए पहली बार में पापा को?
पापा गार्जियन थे ना मैं मतलब पापा को जैसे कि किसी कहीं जाना होता है रिलेटिव में देखने के लिए इधर उधर तो या तो वो नहीं पापा खुद बोलते नहीं मैं अभी नहीं जाऊँगा मैं बाद में जाऊँगा।
तो नहीं ले जाते, बाद में ले जाते हैं। सो गाइज़ मैं आई, मुझे उन लोगों ने देखा सूट में, हाथ पैर सब कुछ देखा और उन्हें पता था कि लड़की पढ़ी लिखी है वैसे, वरना तो हमारे उसमें लिखवाते ही हैं, एड्रेस लिखो या नाम लिखो। मुझे भी लिखवाया, लेकिन मैंने क्या किया, मुझे नहीं, मुझे लिखवाया नहीं, मुझे पूछा कि बेटा तुम्हारे दादाजी का नाम क्या है? तो मैं तो ठहरी इंटेलिजेंट, मैंने अपने दादा नाना सबका नाम मिक्स करके बोल दिया, क्योंकि भाई दिखौकी हो रही थी और थोड़ा बहुत तो नर्वस हो ही जाता है हर कोई। तो मेरे दादाजी का नाम है केदार प्रसाद एंड मेरे नाना जी का नाम है बैजनाथ, तो मैंने बोल दिया केदारनाथ। <laughs> तो फिर मेरे पापा बोलते हाँ, तो मेरे पापा फिर बाद में बोले बेटा आ, किसी का भी नाम लेते तो या तो श्री लगाते या तो मिस्टर एंड मिसेस ऐसे करके।
कॉम्बिनेशन दोनों आदमी दोनों जने का।
मैं बोली पापा मैं बहुत नर्वस हूँ, मेरे को ये सब नहीं। बट उन लोगों ने, मुझे तो नहीं लग रहा था कि वो लोग कुछ सुन भी रहे हैं। फिर उन्होंने मुझे पूछा भी कि खाना आता है बनाने, मैंने बोला कि नहीं मुझे अभी नहीं आता है खाना बनाने। एंड uh, मेरी फैमिली में बहुत बिग डिफरेंस भी था, मेरे जो मायके वाली फैमिली थी वो नॉन वेजिटेरियन, ये लोग वेजिटेरियन। बट समहाउ मुझे ये सारी चीज़ें पहले से पता थी और इन्हें भी पता था कि हाँ भाई, तब तो नहीं पता था, बाद में पता चला, तब मुझे भी नहीं पता था। बट फिर ऐसे ही उन लोगों ने देखा, पूछा, मुझे लगा कि अब रिजेक्ट कर दिया क्योंकि मैं नाम वाम तो सब गलत ही बता रही थी। लेकिन फॉर्चुनेटली उन लोगों ने मुझे बोला कि साड़ी में आएगी क्या, साड़ी पहन सकती है क्या, क्योंकि गाँव गाँव में रहेगी तो कभी कभी तो साड़ी पहनना ही पड़ेगा क्योंकि सभी पहनते हैं। तो मम्मी बोली कि हाँ कोई बात नहीं है, और मुझे वैसे ही साड़ी पहनना बहुत पसंद है। तो मम्मी और बोले कि हाँ ठीक है साड़ी पहन लेगी। फिर मैं साड़ी पहन के आई, मैं साड़ी पहन के आई और मुझे लगा कि सिर्फ देख रहे वो लोग, और मैं जितने देर में साड़ी पहन रही थी वो लोग जा चुके थे मेरे घर से। तो मुझे लगा कि चलो भाई अब तो कैंसिल हो गया, <laughs> अब नहीं आने वाले ये लोग। लेकिन मैं थोड़ी देर में जब तक मैं रेडी हुई, मेरे को लेकर के गए लोग, तो देख रही हूँ वो लोग तो पूरा सामान वामान सारा लेकर के बैठे हुए हैं। फिर मैं गई साड़ी पहन के भी सबको ऐसे प्रणाम करते हैं, तो मैंने पापा जी को प्रणाम किया, मतलब तब पापा जी तो नहीं थे, अभी पापा जी हो गए, तब मैंने उनको प्रणाम किया तो वो मुझे आशीर्वाद दिए और रोने लगे। फिर मेरे को बोलते कि मेरे, मेरा घर ऐसे राम भरत का है, इसको कभी भी तुम लोग संभाल के रखना, तुम लोग से उम्मीद है ये वो। फिर पापा बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए, फिर उन्होंने मेरे को चांदी के सिक्के वगैरह दिए हाथ में। फिर तो मेरी हालत ख़राब, क्योंकि मुझे पता था भाई हाथ में हमारे तभी देते हैं जब रिश्ता फिक्स हो जाता है। अब मुझे वहीं पे रोना आने लग गया, फिर मेरा भाई मेरे पापा सभी रोने लग गए, मतलब धीरे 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 उतना तो रोने नहीं लगे बट थोड़ा बहुत सेंटी से हो गए थे सारे। बट तब मुझे शादी करनी नहीं थी, तब उन लोगों को भी शादी नहीं करनी थी। तो अभी एंगेजमेंट ये सब की कोई भी बात नहीं हुई थी। बात ये हुई थी कि हमें लड़की पसंद है, आप लोग देख लो लड़का पसंद होगा या नहीं होगा। तो फिर सारा साड़ी वाड़ी जितना मेकअप किट वगैरह होता है सब कुछ उन लोगों ने मुझे दिया। मेरे घर पे ही हुआ था ये सब कुछ, कोई होटल वगैरह में नहीं हुआ था। जस्ट नॉर्मल था कि हाँ देखने जा रहे हैं, बट लगे हाथ सब कुछ हो गया। तो मतलब काइंड ऑफ रोका हो गया था विदाउट इनके। फिर इन्हें पता चला कि भाई ऐसे लड़की वड़की देख रहे हैं ये वो। फिर फिर
फिर क्या? एक्चुअली जब शादी की बातें चल रही थी तो पापा जी मेरे पास फ़ोन किए। मतलब मेरे घर से फ़ोन आया था, बोला था पापा बोल रहे थे, भैया ही बेसिकली भैया ही बोले थे कि एक्चुअली नंबर तुम्हारा दिए हुए हैं पापा जी को तो अगर फ़ोन आएगा तो बात कर लेना। उस टाइम पे शायद सैटरडे था, सैटरडे को पापा जी या सैटरडे संडे होगा, पापा जी फ़ोन कर रहे थे तो मैंने फ़ोन उनका रिसीव किया, अपना नाम पता बताया कि हाँ मैं ये करता हूँ यहाँ तक ऐसे ऐसे, बस उतना ही पूछा उन्होंने। उसके बाद मैंने बोला कि आ, मैं अंकल ही बोल रहा था उस टाइम में, अंकल मैं थोड़ा सा मतलब कि मैं सेविंग कर रहा हूँ, मैं थोड़ी देर में कॉल करूँ क्या आपको? एक्चुअली मैं क्या किया था कि गाइज़ हाफ़ सेविंग कर चुका था और फटाक से कॉल आ गया था, और दो तीन मिनट रखने के बाद मुझे लगा कि यार थोड़े दो मिनट बाद कॉल करते, बोले कोई बात नहीं कोई बात नहीं ठीक है। उसके बाद मैंने कॉल किया भी नहीं, मैं चलो भाई एटलीस्ट शादी वादी कैंसिल हो गया।
<laughs> पूरी प्लानिंग थी दोनों की कि शादी कैंसिल हो जाए। मैं तो सोचती थी यार आज की जनरेशन में ऐसा कौन सा लड़का होगा जो अपनी पूरी लाइफ जिसके साथ स्पेंड करना है उसको नहीं देखेगा। और मेरी फैमिली अलाउड कर रही थी कि हाँ आप देख सकते हो। मुझे बोलते थे कि तुम्हें अगर देखना है तो तुम चलो, तुम देख लेना लड़के को। मीन वाइल मैं घर पे ही थी तो उन लोगों का प्लान बना कि वो लोग बैंगलोर आएंगे। फिर मेरे मम्मी पापा, मेरे बड़े भाई और एक दादी हैं जिन्हें मैं बहुत ज़्यादा मानती हूँ, वो भी मुझे बहुत ज़्यादा मानती है। तो वो दादी आए इन्हें मिलने। फिर तो भाई वो लोग जब वापस गए तो कोई चांस ही नहीं था कि शादी कुछ कटने वाली है, क्योंकि ये इतना अपना हेल्पिंग नेचर उन उन लोगों के हाथ में कुछ भी नहीं पकड़ने दे रहे।
मैं बता रहा हूँ ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं,
मतलब एक एकदम ओबीडियंट बेटा बन करके पूरा एकदम।
ऐसा कुछ नहीं गाइज। मैं उस टाइम पे ये मुंबई नहीं बैंगलोर में जॉब कर रहा था मैं, तो मुझे कॉल आया कि आने वाले हैं बैंगलोर में और सोच रहे हैं कि आपसे मिल लेते हैं।
हम्म।
पापा जी का कॉल आया और भैया का कॉल आया, तो मैंने बोला ठीक है कोई बात नहीं, कैजुअल मीट कर लेते हैं। मैं और मेरे भैया, बोला भैया वो भी जॉब करते हैं बैंगलोर में ही, तो हम दोनों गए ऐसे मिलने के लिए। तो जो टाइमिंग था मिलने का उससे दो तीन घंटा डिले ही करके गए हम लोग कि स्टेशन।
फिर फिर शादी कैंसिल
हाँ नहीं शादी कैंसिल नहीं, कुछ ट्रैफिक थी और कुछ मतलब कि उस इलेक्शन का इशू चल रहा था बैंगलोर में, तो कैब वगैरह मिल नहीं रहा था।
हम्म।
तो ऑन the way हम लोग जो बस होती है ना लोकल बस, लोकल बस पकड़ के बी एम टी सी की वहाँ पे, वो बस पकड़ के हम लोग गए वहाँ पे, तीन चार बस पकड़ी हमने, तब गए थे हम लोग स्टेशन पे मिलने के लिए।
हम्म।
उसके बाद क्या हुआ कि वहाँ पे मिले तो अच्छा लगा मुझे। मम्मी बोली कि आप फ़ोटो देख लीजिए, मैंने बोला कि नहीं सही है, फ़ोटो वोटो नहीं देखना है। और
इन्होंने बोला नहीं कोई बात नहीं है, गाय भैंस भी होगी तो चलेगा।
नहीं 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 एक्चुअली मेरा ये डिसीजन था कि चलो एटलीस्ट घर वाले हैं और मेरा कुछ उतना शादी का मन भी नहीं था, और मैं सोचा कि चलो लड़की क्या देखनी है, जो किस्मत में होगा, बहुत लोग लड़की देख के भी जिसकी शादी टूट जाती है, तो मैंने सोचा कि जो किस्मत में होगा वो मिलेगा, तो इसलिए मैंने अपने अपने लक पे छोड़ करके शादी मतलब कि ये किया कि चलो।
तो आप लकी हो या नहीं हो? <laughs> बोलो लकी हो या नहीं हो?
हाँ मैं लकी हूँ।
<laughs> कैमरे के सामने।
नहीं।
फिर गाइज़ मेरे घर वाले गए इन्हें देखने, फिर लड़का पसंद आ गया, फिर वापस आए तो मेरे जो ससुराल वाले हैं उनको कपड़े वगैरह सब कुछ भेजा उन लोगों ने। फिर एक तरह से शादी पक्की हो चुकी थी, बट मुझे करनी नहीं थी और उन लोगों को भी नहीं करनी थी। फिर हम लोगों ने ऐसे डिसाइड किया किया किया, फिर एक साल के बाद मतलब कि ऐसा हुआ कि कुछ महीने बाद इंगेजमेंट होगी, तो इंगेजमेंट की डेट आने वाली थी। फिर हम लोग तो अपने अपने काम में सभी लग गए थे। फिर बीच में मेरा आ गया बर्थडे, नवंबर की बात है, दिसंबर में मेरा बर्थडे। दिसंबर के टाइम पे इन्होंने मुझे मैसेज करा कि हे हैप्पी बर्थडे। तो मैंने बोला कौन, फिर मैंने इनका रिप्लाई कुछ आया नहीं। एंड फिर मैंने डीपी देख ली थी, डीपी में इनकी भैया भाभी बाकी सभी को मैं जानती थी, तो मैंने शक्ल तो जाना पहचाना था। तो मैं बोली कि अच्छा अब ये मेरे को मैसेज कर रहे हैं। फिर मैं सोची क्या करूँ, ब्लॉक कर दूँ क्या, फिर सोची कि नहीं छोड़ दो, वैसे मैं ईजिली किसी को ब्लॉक नहीं करती हूँ और मैं जिसे ब्लॉक करती हूँ मैं अनब्लॉक ही नहीं करती हूँ। तो फिर ब्लॉक व्लॉक तो नहीं किया, बट ऐसी धीरे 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 मैंने पूछा कि इनको नंबर कहाँ से मिला, बट इनकी फैमिली को नहीं पता था कि इनके पास नंबर है।
नहीं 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 मुझे भैया ने या मम्मी ने नंबर दिया था।
मेरे भैया ने ना
हाँ उन्होंने बोला था कि बर्थडे है ऐसा है तो भैया हम विश करने के लिए कि बस।
विश करने के लिए। फिर दिसंबर, हाँ मम्मी ने, मेरी फैमिली को पता था।
शायद मम्मी ने नंबर दिया था। तो मुझे लगा कि तो मुझे मैं बता रहा हूँ तो नहीं खबर नहीं मैं मैं सच बता रहा हूँ मुझे मेरे पास नंबर था ऑलरेडी मैं सोचा कि बात बात नहीं करनी है लेकिन एक होता है ना बर्थडे चलो भाई एटलीस्ट विश कर देते हैं।
आप अपने आप को कवर करेंगे। यस।
तो मैं रात के मतलब बर्थडे जिस दिन था तो बर्थडे ऐसा होता है बारह बजे से स्टार्ट होता है ना अकेले नेक्स्ट इलेवन नहीं इलेवन फिफ्टी नाइन में मैंने मैसेज किया था विश हैप्पी बर्थडे बस यही।
हम्म। बारह होने वाले थे तब किया था। हम्म। हाँ मुझे मतलब ट्वेंटी नाइन दिसंबर के रात में मुझे मैसेज आया था, जब सभी लोगों ने विश विश कर दिया था, मैं पूरा घूम फिर के थकवा गई थी।
सबसे लास्ट में मैंने मैसेज किया।
उसके बाद मैं खाना ही खाने वाली थी तो इनका मुझे मैसेज आया था। मैंने मैसेज देखा, बट मैं डीपी देख के समझ गई। फिर मैंने thank you बोला नॉर्मली। थैंक यू तो मैंने बिना डीपी के ही बोल दिया था क्योंकि बर्थडे विश कर रहा है कोई तो बोलना ही है। बट बाद में मैंने डीपी देखा, कौन करके पूछा, तो फिर डीपी देख के मैं पहचान गई। फिर उसके बाद हमारी थोड़ी बहुत बात हुई, मतलब उतनी बात नहीं होती थी,
बात कहाँ हो रही थी? बात नहीं होती थी।
लड़ाई होती थी।
नहीं वो भी नहीं होती थी।
<laughs> बात होती थी गाइज़ हमारी, थोड़ी सी बात होती थी। जब मुझे पता था कि ये बैंगलोर में रहते हैं, क्या करते हैं, मैं भी जानना चाहती थी क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। फिर मैं अपनी फैमिली को भी बोली कि यार आप लोग देखे भी हो लड़का कहाँ पे रहता है, क्या करता है, कौन सी ऑफिस में ये वो। तो फिर मेरी फैमिली वालों ने बोला हाँ हम लोगों ने देखा है नौकरी पे। भैया ने मेरे बोला कि हाँ उसका प्रोफाइल वगैरह अच्छा है लड़के का, लड़का ठीक है नेचर वाइज भी। एंड कुछ कुछ डायलॉग मार दिया था इन्होंने जिससे वो लोग इम्प्रेस हो गए थे कि मैं खा के ही खिलाऊंगा अपनी आपकी बेटी को।
ऐसा कुछ नहीं था। ऐसा कुछ नहीं है ऐसा कुछ नहीं है।
नहीं मतलब थोड़ा बहुत इम्प्रेसिव वाला इन्होंने जमा दिया था अपना। हाँ ऐसा है। और आप फॉलो भी करते हो, पहले मैं ही खाती हूँ तभी खाते हो आप।
एक्चुअली गाइज कभी भी किसी फैमिली में मैंने पापा को देखा अपने घर में कि हाँ जो भी घर के फैमिली मेम्बर होते हैं जो कुछ भी सब कुछ उनको आप फुलफिल करके वो अपना करते हैं तो वो घर में पहले से ही है।
तो वो उसमें कोई ये कुछ तो नहीं है।
अब अपना आप कवर कर लो कर लो।
खबर नहीं है।
नहीं तो फिर वही होता है इन्होंने इन्होंने कुछ कुछ ऐसे बेटा वाला वो चीज़ मम्मी के आगे मतलब आगे क्या रखा था, इनका नेचर ये है, क्योंकि अभी अगर मैं इन्हें कुछ बोल रही हूँ कि आप ये सुनो, और अभी इनको अगर मेरी फैमिली या इनकी फैमिली में किसी का भी कॉल आए या कुछ भी आए तो ये फटाक से मुझे छोड़ेंगे और वहाँ पे सुनेंगे कि क्या है।
एज ए रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी थी।
तो इनके लिए फैमिली प्रायोरिटी है। मैं भी हूँ फैमिली बट हम दोनों के लिए ही है। मुझे भी अभी मम्मी या मेरे पापा जी का भी फ़ोन आएगा तो मैं उसको सुनूँगी, या मेरे भैया का फ़ोन आएगा मतलब मेरे भैया मतलब मेरे जेठ जी, किसी का भी फ़ोन आएगा तो हम लोग हम लोग हम लोग ना एक दूसरे का कॉल इग्नोर कर देते हैं।
फैमिली को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं।
भले मतलब मैं तो कम ही करती हूँ क्योंकि इन लोगों को बहुत गुस्सा आता है कॉल इग्नोर करने से, और मुझे गुस्सा आता है वेटिंग में आने से, बट मैं इनका कॉल फिर भी एक बार के लिए इग्नोर कर सकती हूँ, बट मैं घर वालों का कॉल देखती हूँ, पिक करती हूँ, वरना मैं इनको बोलती हूँ अगर मैं बिज़ी होती हूँ तो आप उठाओ, आप बात करो। तो हम लोगों में ये चीज़ बहुत कॉमन है फैमिली को लेकर के। तो फिर उस टाइम पे फैमिली वाले लोग सारे बात बात किए, फिर वापस से मेरी फैमिली आई इन्हें देखने। जब मैंने बोला आप जॉब वगैरह देखो, तो मेरे पापा मम्मी फिर से आए बैंगलोर, मेरा भैया भी आया, एंड then इन लोगों ने दो चार दिन वहाँ पे यहाँ पे स्पेंड किया, एक साथ होटल वगैरह में रुके, फिर मम्मी पापा ऑफिस वगैरह देखे। फिर मीन वाइल एंगेजमेंट वगैरह सब कुछ हो चुका था ना, इंगेजमेंट हो चुका था।
इंगेजमेंट हो चुकी थी।
एक बार ये लोग जब आकर के जा चुके थे तो इंगेजमेंट हुई मार्च में हमारी, मेरे बर्थडे बर्थडे के बाद, एंड मार्च में मैं पहली बार इन्हें देखी थी अपने इंगेजमेंट के स्टेज पे। उसके पहले मैं कभी इन्हें नहीं देखी थी, उसके पहले हम लोग कभी पिक्स भी एक्सचेंज नहीं किए थे,
हम लोग बात भी नहीं किए थे।
बात नहीं करते थे हम लोग उतने।
इंगेजमेंट के पहले बात भी नहीं किए थे हम लोग।
कर, किए थे बात, मतलब एकदम लाइटली बात करते थे कि आप क्या जॉब करते हो, या
हाँ। लाइटली बोले तो पंद्रह दिन में या फिर से वो भी नहीं हार्डली।
हार्डली एक महीने में एक बार कर लिया, वही बहुत है, अदरवाइज़ ऐसा कुछ भी नहीं था। फिर फाइनली हाँ, जब मेरे इंगेजमेंट का डेट फिक्स हो गया था तो ये मुझे कॉल नहीं किए थे, बट मैंने इन्हें कॉल किया था पूछने के लिए कि इंगेजमेंट का डेट फिक्स हो गया क्या ये वो, तो इन्होंने बोला हाँ घर वाले कर रहे हैं ये वो। और हम लोग डायरेक्टली घर पे नहीं बात कर पाते थे कोई भी चीज़, और मेरे घर वालों को पता था कि हाँ भाई ये लोग बात करते हैं, बट वही मेरी मम्मी बोलती थी कि कभी इनकी बीच में तबीयत ख़राब होती थी तो मम्मी बोलती थी कॉल करके बात कर लो, पूछना चाहिए, अब तो पता है कि फ़िक्स हो चुकी है, शादी होने वाली है। तो वही फैमिली वाले जब बोलते थे तो बात होती थी। एंड
और एक बात और कि मम्मी से मेरी हमेशा बात होती थी। हमेशा बोले तो डेली बात होती थी लगभग।
हाँ मेरे से बात नहीं हुई है कभी, लेकिन मेरी मम्मी से हमेशा, और मेरी मम्मी इनसे बहुत ज़्यादा अटैच भी हैं, क्योंकि इनसे बहुत कुछ बातें शेयर करती हैं। वही रीज़न है कि वो अभी भी यहाँ पे आ जाती हैं एक महीने के लिए या जैसे भी, तो वो
और मेरे घर वाले भी आपसे बात करते थे सारे।
हाँ हमारी फैमिली एक दूसरे से इंटरेक्ट करती थी, मैं फैमिली से इंटरेक्ट करती थी, ये मेरी फैमिली से इंटरेक्ट करते थे, बट हम दोनों नहीं करते थे और ना ही हम लोग मिले।
लेकिन हम दोनों
फिर हम लोग मिले इंगेजमेंट पे, एंड इंगेजमेंट के बाद गेस what, हम लोग कब मिले, हमारी प्री वेडिंग शूट हुई या नहीं हुई, बहुत लोग पूछते हैं, तो ऐसा हमारा कुछ नहीं हुआ क्योंकि हम लोग सीधे मिले उसके बाद अपनी वेडिंग पे बस। तो ये हमारी थी टिपिकल Arrange मैरिज, जिसमें हम लोगों ने ना उतना कुछ वीडियो कॉल किया एक दूसरे को। हाँ, मेरी जब फेब्रुअरी में इंगेजमेंट हो गई थी तो अप्रैल में इन्होंने एक बार मुझे वीडियो कॉल किया था, वो भी क्यों, क्योंकि मेरे मम्मी पापा की ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी थी, तो मेरे मम्मी पापा की ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी पे इन्होंने वीडियो कॉल पे मुझे देखा था। एंड उसके बाद मैं कभी बात नहीं की। वेट उसके बाद मैंने कभी बात नहीं किया, इन्होंने कभी बात नहीं किया, ऐसे वीडियो कॉल ये सब पे तो कभी नहीं।
कोई कोई मैसेज नहीं कोई टेक्स्ट नहीं।
पिक्स भी नहीं एक्सचेंज करते थे। मैसेज तो होती थी एंगेजमेंट के बाद कि कैसे हो या फिर कहाँ हो या जॉब कैसा चल रहा है या आपके ऑफिस में कुछ पॉलिटिक्स होता था तो वो आप बताते थे, मेरे ऑफिस में होता था तो मैं बताती।
हाँ।
मतलब बहुत रेयर होती थी, मतलब कि एक साल का गैप था ना, एक साल में आप लोग ऐसे लगा सकते हो कि हार्डली बीस या
दस बार बात किए होंगे।
ऐसे होली पे बात करते थे, हैप्पी होली हैप्पी छठ, बस यही बात होती थी।
बस उतना ही।
एंड उसके अलावा फैमिली से तो ऑलमोस्ट महीने में दो चार दिन छोड़ के ऑलमोस्ट हो ही जाती थी। तो हम लोग फैमिली में इन टच थे एंड उसके बाद हमारी हो गई वेडिंग। वेडिंग के बाद तो फिर हम लोग यहीं आ गए। फिर हम लोगों ने वेडिंग के बाद एक दूसरे के बारे में बहुत कुछ जाना। मैं जानी कि हाँ भाई ये कैसे हैं, क्या है, क्या पसंद है, क्या गुस्सा आता है, क्या नहीं आता। फिर इनको भी धीरे धीरे मेरा नेचर पता चला। और यही रीज़न है कि अभी भी हम लोग कम्प्लीटली एक दूसरे को नहीं जानते हैं। हाँ थोड़ा बहुत अब मैं रियलाइज़ करने लगी हूँ कि हाँ इन्हें क्या पसंद है या क्या पसंद नहीं है, इन्हें भी अब थोड़ा बहुत पता चलने लगा है। तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग रहता है क्योंकि हम लोग अभी भी बहुत कुछ नहीं जानते एक दूसरे के बारे में। तो
वैसे वो सही रहता है शादी अच्छे से टिकती है नहीं तो पहले अब शादी के पहले सब कुछ बात कर लो कि हाँ घर में क्या है बाहर में क्या है तो उस पर उसमें लोग एडवांटेज लेने लगते हैं।
हाँ तो वही अच्छी बात है ना। वो।
सच में?
सो, ये थी हमारी सो कॉल्ड Arrange मैरिज की स्टोरी एंड दैट्स इट, बस यही है। एंड गाइज आप लोग सोच रहे हो कि मैं इतना सज धज के क्यों बैठी हूँ, तो इसके बाद या इसके पहले एक ब्लॉग आ चुका होगा या आप लोग देखेंगे कि मेरी शक्ल की क्या हालत हुई थी जिसकी वजह से मैं थोड़ा सा अपने आप को रिलैक्स फील करा रही हूँ। तो आप लोगों को कैसी लगी ये स्टोरी? ऐसा कुछ मेरा वो नहीं था कि हाँ ये एक पर्टिकुलर ब्लॉग हो, बट बहुत लोग हमें देखना चाहते थे, हमें सुनना चाहते थे कि ये हमारी लव मैरिज है या Arrange मैरिज है। तो दैट्स इट, हमारी ये टिपिकल Arrange मैरिज है जिसमें हम लोग दो बार मिले हैं, एक एंगेजमेंट पे एक वेडिंग पे, दैट्स इट.
टिपिकल Arrange मैरिज है।
एंड मैं इतनी खुश थी अपनी शादी में इसलिए थी क्योंकि मुझे तो करनी नहीं थी, लेकिन जब जब हुई शादी तो मैंने सोचा कि यार कुछ टाइम तो है हंसने के, तो हंस लो, ज़िंदगी भर क्या पता कैसा हो कैसा नहीं होगा, तो अभी कुछ टाइम हंस लो, फिर इंजॉय होगा या नहीं पता नहीं। तो बस ऐसी ही चलती रही। फिर हमारा ये वीडियो एंड होता है यहीं पे, एंड तब तक एंड पार्ट अब इनसे सुनते हैं। बोलिए।
बस।
लाइक कमेंट,
आ, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो please comment it like it share it subscribe it and बहुत सारा प्यार।
बहुत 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 सारा प्यार दिखाइए आप लोग, ताकि हम लोग और चैलेंजिंग और कुछ कुछ वीडियोस आप लोगों के सामने ले आ पाए।
और गाइस अगर वीडियो पसंद है तो आप लाइक ज़रूर कीजिए।
एंड लाइक कीजिए क्योंकि हमें उससे मोटिवेशन मिलता है।
आप पसंद नहीं आए तो डिसलाइक ज़रूर कीजिए।
ए <laughs> नहीं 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 नहीं, पसंद करना तो लाइक करना।
डिसलाइक भी कोई बात नहीं है।
एंड um, बस गाइज uh, हमारे बारे में इतना ही। आई थिंक अब आप लोगों ने शादी वादी का सब वीडियो देख लिया है। एंड uh, लड्डू नहीं आ रहा है कुछ दिन से ब्लॉग में क्योंकि वो आजकल थोड़ा बदमाशी कर रहा है। एंड हम लोग जब कैप्चर करते हैं तो उसे सुला के करते हैं ताकि वो डिस्टर्ब ना करेगा। बट फिर भी मैंने कुछ कुछ हरकतें उसकी कैप्चर की है तो वो मिलेगी आपको नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए bye, take care you guys and अलविदा।